नमस्ते, एस्ट्रो रेमेडी जंक्शन में आपका स्वागत है। This is doctor Amit Harshad Mehta. Seven day of the Navratra, तेईस अक्टूबर 2020, MAA KAALRATRI. जैसे कि नाम कालरात्रि, काल की रात, तो ये आपके दुश्मनों के लिए काल की रात हो सकती है अगर आप माता जी का सही तरह से आराध-, आराधना साधना करें तो। पर हमेशा ये बात ध्यान में रखिए कि कोई भी चीज़ किसी को, किसी का भी अहित करना अच्छी बात नहीं है, because there is always an equal and opposite reaction. तो मैं ये कभी भी किसी को सलाह नहीं दूंगा कि किसी का अहित कीजिए। तो MAA KAALRATRI का एक बहुत ही रोचक कहानी है कि उनका इंकारनेशन किस तरह से हुआ। शुंभ निशुंभ और रक्तबीज नाम के राक्षस हुआ करते थे। उन्होंने स्वर्ग लोक पे विजय प्राप्त कर ली थी। तब देवाधिदेव इंद्र उनके पास जाते हैं, शिव जी के पास, और उनसे प्रार्थना करते हैं कि शुंभ निशुंभ का आतंक बहुत बढ़ गया है स्वर्गलोक पे, ब्रह्मलोक पे और धरती लोक पे, तो अब उसका विनाश करना अनिवार्य है। तब शिव जी ये सब का उनकी बात सुनते हैं और देवी दुर्गा जी से कहते हैं कि इनका वध आप ही कर सकते हो, आपके अलावा कोई भी इनको युद्ध में हराने के लिए सक्षम नहीं है। तब देवी दुर्गा उनकी आज्ञा मान के वो युद्ध करती है शुंभ निशुंभ से। युद्ध करते करते वहाँ पे रक्त बीज, जो रक्त बीज था वो शुंभ निशुंभ के सेनापति था, तो वो शुंभ निशुंभ से भी ज़्यादा प्रभावशाली और मायावी था। जब भी, भी उनका खून का रक्त ज़मीन पे गिरता था, तब तब एक नया रक्त बीज उस पर से उत्पन्न हो जाता था। तो बार बार देवी दुर्गा उनका वध करती थी, पर वापस से वो जीवित हो जाते थे और बहुत सारे और भी रक्त जी-, रक्त बीज उत्पन्न हो जाते थे। तो ये देखकर माता ने अपने ही एक देवी का उत्पन्न करती है जो MAA KAALRATRI कही गई है। वो MAA KAALRATRI को आदेश देती है कि जब जब मैं इस पे प्रहार करूँ और ये मर जाए और इसका खून धरती पे गिरने से पहले ही आपको वो कंज्यूम कर लेना है। तो इसी तरह से रक्त बीज का संहार करती है माँ दुर्गा और शुंभ निशुंभ पर भी विजय प्राप्त कर लेती है। तो माँ की स्तुति इस तरह से है। या देवी सर्वभूतेषु MAA KAALRATRI रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। MAA KAALRATRI का मंत्र इस प्रकार से है। ओम क्रीम कालरात्रि नमः, ओम क्रीम कालरात्रि नमः, ओम क्रीम कालरात्रि नमः। तो आज का जो डे का कलर है दैट इज़ ग्रीन, जो मैंने पहना हुआ है। तो कल आप माँ को ग्रीन कलर अर्पण कर सकते हैं। और एक रेमेडी बताना चाहता हूँ, जैसे कि मैं डेली आपको बताता हूँ, ये एनिमीज़ के लिए ही है, पर ये एनिमीज़ का कुछ आघात नहीं करेगी। जैसे कि मैंने पहले ही बताया, मैं कोई भी रेमेडी नहीं देता हूँ जिससे सामने वाले को कुछ नुकसान हो, पर अगर वो आप पे कुछ उल्टा सीधा कर रहा है, ब्लैक मैजिक कर रहा है, तो माँ उसको सद्बुद्धि दे और ये जो रेमेडी है ये रोकेगा उसको ये करने से। तो आपको सिर्फ इतना करना है कि थोड़ा सा भीमसेन कपूर लेना है, जिसे हम देसी कपूर भी कहते हैं, कैम्फर, इंग्लिश में कैम्फर कहते हैं, देसी शेपलेस होता है, और आठ लवंग लेना है। वो तो आपका आपके किचन में मिल जाएगा लवंग। आठ लवंग लेनी है, दोनों को मिक्स करके प्रॉपरली उसको जलाना है। जलाने के बाद उसकी जो राख है वो एक छोटी सी डिब्बा के अंदर आप उसको रख सकते हैं। जब जब आपको ज़रूरत पड़े या आप आपके दुश्मनों के बीच में जाने वाले हो, तब तब मिडिल फिंगर से आप खुद को तिलक लगा दीजिए, तो आपका सामने वाला दुश्मन जो है वो शांत हो जाएगा और आपके विरुद्ध कुछ भी उल्टा सीधा करने के पहले दस बार सोचेगा।
तो आज के लिए बस इतना ही था। Thank you. जय माता दी।